केंद्रे कॉंग्रिस प्रभारी अविनाश पांडे तीन दिवसे जार्खरन दोरे पर हैं और इस दोरान वोराची पहुंचेंगे जहां पर बिर्सा मुंडा एरपोर्ट पर कॉंग्रिस के कारेकरताओं ने जोरदार उनका स्वागत किया वहीं उनकी स्वागत में वैसे नेता और विधायक भी नजाराय जुन्हें पार्टी ने 6 सालों के लिए निलंबित कर दिया है या फिर निलंबन करने को लेकर अनुसंशा की गई है वहीं प्रदेश प्रभारी के कारेक्टरम की बात करें तो कई मुद्दों को लेकर 3 दिनों तक वो मेराथान बैठक करेंगे 12 जनवरी को कॉंग्रिस के प्रदेश कारे समीती की विस्तारिता बैठक होगी इसके तहट 11 जनवरी को रामगर्ड में कॉंग्रिस के राजवनेतिक मामलोकी कमेटी की बैठक होगी जिसमें वर्तमान राजवनेतिक हालात 1932 खतियान अधारित इस्थाने नीती दलित उतपीडन महिला सशक्तिकरण जैसे एह मुद्दो पर विचार किया जाएगा सिसाती पार्टी के अंदर उट्राए विरोध और संगठन के कारक्रमों पर भी चर्चा की जाएगी कल हम लोग राजवनेतिक मामलों की समयति की बैठक है उसमें हम लोग चर्चा करेंगे